हेलो फ्रेंड्स, मेरी stitching चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे हम plazo बनाना। ये वो वाला plazo है जो अम्ब्रेला सर्कल होता है, जिसके लिए हमने दो मीटर अस्तर, दो मीटर नेट वो लिया है, जॉर्जेट का फैब्रिक। अभी हमने इसको अस्तर को दो फोल्ड में पकड़ा है, देखिए। दो फोल्ड में पकड़ने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से बराबर कर लेंगे और एक कोना पकड़ के ऐसे तिकोना मिलाएँगे इसको। ये देखिए, जैसे हम धोती सलवार के लिए मिलाते हैं, सेम हमें ऐसे ही मिलाना है। और इसकी जो लंबाई बढ़ानी होती है वो भी हम आपको बता देंगे। अब यहाँ से जितना भी एक्स्ट्रा है वहाँ पे एक सीधा निशान लगा लीजिए। अब जितनी भी आपकी कमर है, जैसे कि छत्तीस कमर का बना रही हैं, अब छत्तीस को हम फोर से डिवाइड करते हैं तो हमारा नौ इंच आता है और नौ में हम दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन, तो हम ग्यारह इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे इस तरीके से। आप यहाँ पे एक या दो इंच का ही मार्जिन लें, उससे ज़्यादा मार्जिन ना लें इसमें। यहाँ से अब इसको मेजर कर लेंगे, जैसे कि हमारा ये तेरह इंच पे आ रहा है तो हमारा पूरा ये बारह तेरह पे ही आना चाहिए। इसको गोल सर्कल बना लेंगे। ऊपर से ज़रूर आपको ये अच्छे से बराबर करना है। अब उसके बाद हम लंबाई देखेंगे, जैसे कि हमारी जो plazo की लंबाई है वो चालीस है, तो हम छः इंच ऊपर निकाल के चालीस पे निशान लगा देंगे। छः इंच की हम इसमें बेल्ट लगाएंगे, बेल्ट हम थोड़ी सी बड़ी लगाएंगे इसमें, और यहाँ से जहाँ पे भी आपका चालीस आता है वहाँ पे हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। और ऐसे अच्छे से गोल सर्कल बना के, और जो आपको नीचे एक्स्ट्रा फैब्रिक दिख रहा है उसको हम बेल्ट में यूज़ करेंगे, यानी कि इसकी हम बेल्ट बनाएंगे। और ऐसे छोटे छोटे डॉट लगाने के बाद हम इन डॉट को एक दूसरे से मिला देंगे। मिलाने के बाद अब यहाँ से कट कर देंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो ये थोड़ा सा कपड़ा कम है, मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पे हम कपड़ा कैसे जोड़ते हैं। तो इसको मैं पूरा कट करके अलग कर दूँगी, और पहले कमर वाले हिस्से को भी, और इसी को रख के हमारा जो जॉर्जेट का फैब्रिक है उसको कट कर लेंगे। अगर आप जॉर्जेट की जगह कोई और भी फैब्रिक यूज़ करना चाहती हैं तो आप और भी देखिए, ये जो बचा था उसको मैंने दो तह में रखा है सिर्फ, क्योंकि दो हमें दो पार्ट में लगाना है जॉइंट। और हाथ से महसूस करते हुए आप बिल्कुल उसी सर्कल के ऊपर ऐसे निशान बना लें। हाथ से जब महसूस करते हैं तो हमें पता लगता है कि इसकी plazo की लंबाई यहाँ तक है, क्योंकि दो पार्ट में तो ऑलरेडी लंबाई फुल है, सिर्फ हमें दो पार्ट में लगानी है, तो इसीलिए हमें दो पार्ट चाहिए ये। और आप यहीं की यहीं इनको पिन अप कर लें। ये देखिए, जैसे यहाँ से मैंने इसको एक पर्दे को हटाया और दूसरे के ऊपर मैं इसको ऐसे पिन अप कर दूँगी, ताकि हमें ये पता रहे कि ये पार्ट हमारे यहाँ पे जुड़ेंगे। उसके बाद वरना कन्फ्यूज़न हो जाता है कि ये कहाँ पे जुड़ेंगे। तो इस तरीके से आप साथ के साथ वहीं निशान लगा दें चौक से, या फिर आप पिनअप कर दें उसको, या फिर सुई से कच्चा कर दें। अभी देखिए मैंने दोनों की दोनों पार्ट में आ गया है जॉइंट, एक पार्ट में एक साइड, एक पार्ट में एक साइड। अब मैं आसन की कटिंग करूंगी। छः इंच ऊपर निकाल के पंद्रह इंच पर आसन की लंबाई ले लेंगे, और यहाँ से जो अपनी चौड़ाई है वो मैंने एक इंच पे ली है। अब यहाँ से अगर आप हेल्दी हैं तो इस आसन को सोलह इंच ले सकती हैं, लेकिन उससे ज़्यादा ना लें, और सेम कटिंग कर देंगे इसकी।
कटिंग करने के बाद अब जो हमारा जॉर्जेट का फैब्रिक है उसको भी हम सेम तरीके से बिछा के और जो हमने अभी अपना अस्तर कट किया था इसी अस्तर को हम इसके ऊपर रख लेंगे। और रख, ध्यान रखें आसन को खुली वाली साइड को रखना है आपको और बिल्कुल उसी लेंथ के अकॉर्डिंग हम कटिंग कर देंगे। जो हमारा मार्जिन है वो इसी में इंक्लूड है एक इंच का और हमारा इस जॉर्जेट के फैब्रिक में भी थोड़ा सा जोड़ आएगा। अब यहाँ से कमर वाली साइड और आसन वाली साइड, इन दोनों को भी हम रफली कट कर लेंगे। अगर थोड़ा बहुत बाद में कम ज़्यादा होगा तो वो बराबर हो जाता है, जैसे हम अस्तर वाले ब्लाउज में करते हैं। अब देखिए सेम हमने इसमें भी ऐसे ही जोड़ लगा लिया है जैसे हमने अभी आपको उसमें दिखाया था। अभी ये हमारा हो गया बेल्ट। तो बेल्ट की अगर ऐसे नापते हैं तो ये तीन है, लेकिन हम इसमें पूरा छः इंच कपड़ा लेंगे, छः से साढ़े सात तक सात तक लेंगे कपड़ा। उसके बाद हमारा जितना भी हमें लेंथ बढ़ानी होगी हम कम कर देंगे बेल्ट उसके इलास्टिक के लिए जोड़ के। अब देखिए मैंने वो जॉइंट था उसको सिल लिया है, नीचे उसको मोड़ दिया है पूरा, और ये हमारे दोनों घेर तैयार हो गए हैं। अभी हम क्या करेंगे, ये दोनों घेर को इस तरीके से रख के आपको दिखाते हैं। ये देखिए अस्तर के ऊपर इसको रख लेंगे हम, नीचे अस्तर है, ऊपर आपका जॉर्जेट का फैब्रिक है, और पिन लगा लेंगे चारों तरफ को ताकि इसमें झोल ना पड़े। अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम सिलाई कर देंगे चारों तरफ को, क्योंकि ये अस्तर वाला plazo है तो जैसे अस्तर वाले ब्लाउज में हम सिलाई लगाते हैं उसी तरीके से हमें इसमें भी लगानी होगी। और पिन निकालते जाएंगे और सिलाई सिर्फ आपको साइडों में लगानी है, नीचे बॉटम पे नहीं लगानी है, बॉटम आपका ओपन ही रहेगा। अब बेल्ट को तैयार कर लेते हैं। दूसरे पार्ट को सेम कर लिया है, नीचे अस्तर रखा है, ऊपर जॉर्जेट का फैब्रिक रखा है और बस एक सीधी सिलाई लगा के इसको अब हम इन दोनों को आसन जोड़ देंगे। दोनों पार्ट को मैंने सीधी साइड से रख लिया है और दोनों का हम आसन जोड़ के और फिर उसके बाद बेल्ट को लगा देंगे। एक साइड से आसन जुड़ गया है, अब दूसरी साइड से जोड़ देंगे और अंत तक बने रहिएगा। हमने पहन के भी इसमें दिखाया है कि फाइनल लुक इसका कैसा आता है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसको साड़ी से भी बना सकती हो क्योंकि इसकी जो कपड़े की लेंथ थी वो चालीस इंची थी। अब यहाँ से देखिए पूरा हमने घेरे को कर लिया तैयार। अब हम बेल्ट को सीधी साइड रख लेंगे और बेल्ट का कोई लंबाई में हमने मेजरमेंट नहीं बताया है, यानी कि आपकी जितनी भी बेल्ट लगने के बाद एक्स्ट्रा होगी उसे आप कट कर दें। इस ये अपनी कमर के हिसाब से लेनी होती है वैसे तो, पर हमने अंदाजे से एक सीधी पट्टी ले ली थी, बस हमने आपको लंबाई बताई थी। अब हमें इसमें से डेढ़ इंच कम कर देना है क्योंकि हमारी डेढ़ इंच चौड़ी इलास्टिक है और हमारी जो बेल्ट है वो लगभग यहाँ से पाँच या चार इंच की तैयार हो जाएगी, तो उस हिसाब से हमारी चालीस की लेंथ पूरी हो जाती है। अगर बाई चांस चालीस नहीं हो पाती है तो ये plazo थोड़ा बहुत ऊंचा भी चलता है क्योंकि ये बिल्कुल स्कर्ट जैसा काम करता है। एक दो इंच ओपन छोड़ेंगे क्योंकि इलास्टिक को हम इसके अंदर डालेंगे, तो ये हमने इस सेफ्टी पिन की सहायता से इलास्टिक को लेना है और जैसे हम नाड़ा डालते हैं सलवार में उसी के अकॉर्डिंग हम ऐसे चलना है और इसको पूरा इसके अंदर से डाल के और फिर उस जो इसका हिस्सा होता है इसको हम यहाँ से पक्का कर देंगे।
पक्का करने के बाद अब जो थोड़ा सा हिस्सा ओपन था, वहाँ से उस हिस्से को भी हम कट कर देंगे, वो सिल देंगे यहाँ से रख के। और फिर बस इसके घेरे में हम सिलाई लगा देंगे तो जो आपका plazo है वो फिर बन के फटाफट तैयार हो जाएगा। अगर कहीं पे आपको डाउट होता है तो आप हमें बताइएगा। अब यहाँ से इन दोनों पार्ट को सिल देंगे। हमने अस्तर को और अपने जॉर्जेट के फैब्रिक को एक ही साथ सिला था, यानी कि अलग अलग नहीं है उसके पार्ट। और यहाँ से सिर्फ़ एक इंच का मार्जिन दबाते हुए हम सिलाई लगाएँगे और इसको आसन तक सिल के लाएँगे और फिर दूसरी साइड से भी ऐसे ही सिल देंगे। आसन वाली साइड से हमेशा डबल सिलाई लगा के चलें, यानी कि दो तीन सिलाइयाँ लगा दें आसन वाली साइड से। अब दूसरी साइड से भी सेम ऐसी सिलेंगे अलग अलग पार्ट में सिलें, एकदम ना उतारें इसको, क्योंकि ये अमरेला में होता है, ऊपर से जॉर्जेट का फैब्रिक है तो उसमें फिर उसके चांसेस होते हैं छोटा बड़ा होने के। तो इसीलिए अलग अलग करके अगर बाई चांस थोड़ी बहुत प्लेट आती हैं तो छोटी छोटी प्लेटें आसन वाली साइड को डाल सकती है, वैसे इसमें तो नहीं आई हैं। अब ये नग वाली लेस ले ली है हमने और इस नग वाली लेस को हम पूरे ही इसके ऊपर लगा देंगे। अब यहाँ से देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर बाई चांस आप लेस नहीं लगाना चाहती हैं तो आप इसको सिंपली रख सकती हैं, लेकिन जो इसका पूरा सेट है वो कुर्ती भी हमारी ये, इसकी जो होगी वो लेस के साथ ही हमने तैयार की है, उसका वीडियो भी हम जल्दी अपलोड कर देंगे, आप हमें कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए फाइनल लुक इसका पहनने के बाद इस तरीके से आया है, आप देख ही सकती हैं लंबाई इसकी चालीस इंच है और एकदम स्कर्ट जैसा काम कर रहा है। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो अपनी फ्रेंडों के साथ भी शेयर कीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।